हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं एडवी कैपिटल लिमिटेड शेयर की, क्योंकि इससे संबंधित जो इकतीस तारीख को क्यू थ्री का रिजल्ट आना था वो फ़िलहाल जारी हो गया है। तो हम इस वीडियो में इस क्यू थ्री रिजल्ट के बारे में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं कि आखिर इस कंपनी ने कैसा रिजल्ट पेश किया है, क्या ये पॉजिटिव रिजल्ट पेश करते हुए नजर आई है या निगेटिव। क्यों, और साथ ही साथ हम इसमें ये भी देखने वाले हैं कि ये कौन-कौन सी सब्सिडरी के माध्यम से ये कंपनी काम करते हुए नज़र आती है। और जाते-जाते हम इसमें ये भी देखने का प्रयास करेंगे कि चूँकि इसका रिजल्ट इकतीस तारीख को आया था, तो इकतीस तारीख के बाद इसमें जो ट्रेडिंग हुई है उसका क्या प्रभाव इसके शेयर पे मिला है रिजल्ट के बाद, तो इन सब चीज़ों पे हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं इन्होंने जो इकतीस तारीख को मीटिंग करी है उसका जो आउटकम निकल के सामने आया है वो तीन तारीख को यानी तीन फरवरी को जारी करते हुए नजर आ रहे हैं। और इसी में इन्होंने जो क्यू थ्री का रिजल्ट आया था उसको में कुछ भूल चूक हो गई थी, उसको फाइनल करके ये जारी कर दिए हैं। तो चलिए हम उसे देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं जो रिजल्ट इन्होंने जारी किया है उसके बारे में ये पूरे डिटेल से यहाँ बताते हुए नजर आ रहे हैं कि हम देखने वाले हैं कंसोलिडेटेड रिजल्ट को। तो कंसोलिडेटेड रिजल्ट देखने से पहले हम इसमें ये देख लें कि ये जो कंपनियां हैं कौन-कौन सी सब्सिडरी के माध्यम से काम करती हुई दिखाई देती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो एडिका फिनसर्व लिमिटेड जो शेयर है जो कि होली सब्सिडरी कंपनी है उसके माध्यम से ये काम करते हुए नजर आती है। साथ ही साथ जो एडिका ऑप्टिक इलेक्ट्रिक्स लिमिटेड है वो उसके माध्यम से भी ये काम करते हुए दिखाई देती है। अब हम अगर बात करें इसके रिजल्ट की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसमें हम कंसोलिडेटेड रिजल्ट को देखने वाले हैं, क्योंकि जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट होता है उसमें अदर जो भी सब्सिडरीज कंपनियां होती हैं उनका डेटा भी शामिल कर लिया जाता है। साथ ही साथ स्टैंड एलोन का जो डेटा होता है वो भी इसमें शामिल करके फिर फिर इसी रिजल्ट को तैयार किया जाता है। तो हम इसमें चूँकि कंसोलिडेटेड रिजल्ट को ही देखने वाले हैं और इसमें जो डेटा दिए गए हैं सभी के सभी लाख में ये डेटा दिए गए हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो सेगमेंट दिखाई दे रहा है ये क्यू थ्री दिसंबर क्वार्टर का सेगमेंट है दो हज़ार तेईस का, और ये सितंबर दो क्यू टू का दो हज़ार तेईस का सेगमेंट है, और ये पिछले साल दिसंबर दो हज़ार बाईस के क्यू थ्री का सेगमेंट इसमें दिखाई दे रहा है। अब हम अगर बात करें सबसे पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो कंपनी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में इस क्वार्टर में बीस हज़ार नौ सौ बासठ लाख का टोटल कारोबार करती हुई दिखाई दे रही है, जबकि पिछले सेम क्वार्टर की अगर हम बात करें तो तीन हज़ार सात सौ अंठावन लाख का ये कारो-, कारोबार करते हुए दिखाई दी थी। तो इसमें कुल मिला जुला कर यहाँ पे आप देखिए कि इसका जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है ये ईयर ऑन ईयर बेस पे इसमें गजब की कमी दिखाई दे रही है, जबकि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की ही अगर हम बात करें तो सितंबर दो हज़ार तेईस के क्वार्टर में ये पंद्रह हज़ार सात सौ तैंतालीस लाख का टोटल कारोबार करती हुई दिखाई दी थी। तो इसमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी इसमें अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिल रही है। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे अगर इसके टोटल इनकम की, तो इसका जो टोटल इनकम दिखाई दे रहा है क्वार्टर थ्री के दिसंबर क्वार्टर में ये बीस हज़ार नौ उनसठ लाख का दिखाई दे रहा है, जो कि पिछले सेम क्वार्टर में सैंतीस सौ अस्सी लाख का हुआ था दिसंबर 2022 के क्वार्टर में। वहीं अगर हम बात कर लें कि सितंबर 2023 का जो क्वार्टर बीता है उसमें इसका कितना रेवेन्यू रहा था और ये इसकी तुलना कर लें अगर हम दिसंबर क्वार्टर 2023 से, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सोलह हज़ार दो सौ संतानवे लाख का टोटल ये इनकम प्राप्त करते हुए नजर आई थी सितंबर के क्वार्टर में, जो कि बढ़ के इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2023 के क्वार्टर में बीस हज़ार नौ सौ उनसठ लाख का होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि टोटल इनकम में न केवल ईयर ऑन ईयर के आधार पर ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखा रही है टोटल इनकम में, बल्कि क्वार्टर क्वार्टर पे भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिखाते हुए नजर आ रही है। क्योंकि आप जानते हैं कि कोई भी कंपनी अगर काम करती है, खास तौर से अगर कैपिटल सेक्टर में काम कर रही है, तो उस पर तो इनकम कमाती है वो तो कमाती है, साथ ही साथ कुछ एक्सपेंस भी करती है। तो हम अब एक्सपेंस को देख लेते हैं कि आखिर ये कंपनी कितना एक्सपेंस करते हुए दिखाई दी है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं क्वार्टर थ्री जो बीता है दिसंबर 2023 का, उसमें ये बीस हज़ार आठ सौ चौवालीस लाख का टोटल एक्सपेंस करते हुए दिखाई दे रही है, जबकि पिछले सेम क्वार्टर में ये बत्तीस सौ सतहत्तर लाख का टोटल एक्सपेंस करते हुए दिखाई दी थी। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि इसका जो एक्सपेंस है वो भी अच्छा खासा उसमें वृद्धि देखी जा रही है ईयर ऑन ईयर। इनकम तो इसका बढ़ाई है, साथ ही साथ इसने एक्सपेंस भी ज़बरदस्त किया हुआ है, जिसका प्रभाव आगे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये ईयर ऑन ईयर बेस पे भी अच्छी खासी इसमें जंप देखी जा रही है इसके टोटल एक्सपेंस में। साथ ही साथ जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे अगर हम इस, इसके एक्सपेंस की बात करें तो इस ये पंद्रह हज़ार छः सौ तैंतीस लाख का टोटल एक्सपेंस करती हुई नजर आई थी सितंबर 2023 के क्वार्टर में, जो कि बढ़ के बीस हज़ार आठ सौ चौवालीस लाख पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। अर्थात ईयर ऑन ईयर बेस पे तो एक्सपेंस में वृद्धि हुई है, साथ ही साथ क्वार्टर क्वार्टर में भी अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिल रही है। अब हम अगर बात कर लें प्रॉफिट या लॉस बिफोर टैक्स की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी है इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2023 के क्वार्टर में टोटल 115 लाख का ही कारोबार करते हुए दिखाई दे रही है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स प्राप्त करती हुई दिखाई दे रही है। और जबकि पिछले सेम क्वार्टर में अर्थात दिसंबर 2022 के क्वार्टर थ्री में ये 502 लाख का टोटल प्रॉफिट बिफोर टैक्स प्राप्त करती हुई नजर आई थी। और वहीं अगर हम बात कर लें क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस पे, तो यहाँ आप देखिए सितंबर 2023 के क्वार्टर में ये छः सौ तिरसठ लाख का टोटल प्रॉफिट बिफोर टैक्स प्राप्त करती हुई दिखाई दी थी, जबकि इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2023 क्वार्टर में 115 लाख का टोटल ही प्रॉफिट बिफोर टैक्स प्राप्त करती हुई दिखाई दे रही है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि ईयर ऑन ईयर बेस पे इसमें अच्छी खासी कमी देखी जा रही है, साथ ही साथ क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी इसमें ठीक ठाक कमी देखने को मिल रही है। और ये इसलिए हुआ है क्योंकि इस कंपनी ने अपना टोटल जो एक्सपेंस है उसमें कमी नहीं कर पाई है, वो बहुत ज़्यादा टोटल एक्सपेंस करी है, जिसके कारण ये सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं।
अब हम अगर बात कर लें इसका जो प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड है उसकी, जिसे हम नेट प्रॉफिट या वास्तविक प्रॉफिट के नाम से जानते हैं, जिसमें टैक्स के साथ साथ अदर्स जो भी चीज़ें, जो भी खर्चे होते हैं, जो भी एक्सपेंस होते हैं, उनके घटाने के बाद जो ओरिजिनल प्रॉफिट होता है उसे ही हम net profit for the period या नेट प्रॉफिट के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2023 के क्वार्टर में यह सैंतालीस लाख का टोटल कारोबार करती ही दिखाई दे रही है, जबकि पिछले सेम क्वार्टर की अगर हम बात करें तो तीन सौ इकहत्तर लाख का टोटल नेट प्रॉफिट प्राप्त करती हुई दिखाई दी थी, जबकि सितंबर 2023 के क्वार्टर की बात करें यहाँ 612 लाख का टोटल कारोबार करती हुई दिखाई दी थी, नेट प्रॉफिट प्राप्त करती हुई दिखाई दी थी, जो कि घट के सैंतालीस लाख पे ही पहुंच गया है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे आप देखिए कि ईयर ऑन ईयर बेस पे इसका जो नेट प्रॉफिट है उसमें ज़बरदस्त गिरावट देखी जा रही है और जो क्वार्टर बेस पे भी इसके नेट प्रॉफिट यानी प्रॉफिट फॉर द पीरियड में ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। और ये सारा का सारा एक ही मुख्य कारण है, वो है टोटल एक्सपेंस पे इस कंपनी का अपना कंट्रोल न होना और आवश्यकता से अधिक जो है ये टोटल एक्सपेंस करती हुई नज़र आई है, जिसके कारण ये नेट प्रॉफिट इसकी गिरावट में देखी जा रही है। हम अगर बात करें कि इसका अर्निंग पर शेयर क्या दिखा रहा है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका जो अर्निंग पर शेयर है वो एक तरफ जहाँ दिसंबर 2023 के क्वार्टर में 0.01 पे होता हुआ दिखाई दे रहा है, वो पिछले सेम क्वार्टर अर्थात दिसंबर 2022 में 0.17 के आसपास था। अर्थात इसके अर्निंग पर शेयर में भी अच्छी खासी गिरावट देखी जा रही है ईयर ऑन ईयर बेस पे, जबकि उससे भी ज़बरदस्त गिरावट क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे देखी जा रही है और ये 0.28 से घट के ये 0.01 पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कुल मिला जो का इस जो रिजल्ट क्यू थ्री का आया है दिसंबर 2023 माह का, मैं एक ही चीज़ आपसे कहना चाहेंगे कि ये जो कंपनी है इसने बहुत ही घटिया परफॉर्मेंस दिखाया है। एक तरफ जहां ये टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ज़बरदस्त वृद्धि दिखाई दी थी, टोटल इनकम में इसके ज़बरदस्त वृद्धि दिखाई दी थी, लेकिन ये कंपनी जो है अपने खर्चे पर कंट्रोल नहीं कर पाई है, जिसके कारण इतना घटिया ये रिजल्ट पेश की है। अब हम चलते हैं, ये देखने का प्रयास करते हैं कि ये जो रिजल्ट आया है उसका मार्केट ने उसको कैसे लिया है, कि ये पॉजिटिव में लिया है या नेगेटिव में, ये चार्ट पैटर्न देखने के बाद ही मालूम चलेगा। आप यहाँ पर देख रहे हैं इसका जो चार्ट पैटर्न यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसमें एडवी कैपिटल लिमिटेड का जब मार्केट बंद हुआ था 2 फरवरी को, उस दिन इसमें 5% का लोअर सर्किट लगता हुआ दिखाई दिया था, जो ये बता रहा है कि जो इसका क्यू थ्री का रिजल्ट आया है उसको मार्केट ने निगेटिव लिया है, क्योंकि ये बहुत ही घटिया रिजल्ट पेश करती हुई दिखाई दी है। हालांकि कंपनी पॉजिटिव में है। यहाँ पे आप देखिए ये 5% की गिरावट के साथ तीन रुपये इकसठ पैसे पे बंद होती हुई नजर आई है, जबकि अगर हम 5 दिन के चार्ट पैटर्न की बात करें तो अभी भी आधे परसेंट का पॉजिटिव में है।
एक महीने की बात करें तो दस परसेंट के पॉजिटिव में है। वहीं अगर छः महीने की बात करें तो ये छः महीने में अभी भी चौरासी परसेंट का रिटर्न निकाल के देती हुई दिखाई दे रही है। जबकि ईयर टिल डेट की बात करें तो सत्तर परसेंट का, वहीं अगर हम एक साल की अगर बात कर लें तो ढाई परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न निकाल के देते हुए नजर आई है। जबकि मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात कर लें तो ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी 2016 में एक रुपये पे, तब से लेकर अभी तक दो सौ सत्तावन परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुकी है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी ने रिजल्ट क्यू थ्री का पेश किया है, इसके परफॉर्मेंस बेस के आधार पे ये जो अभी भी रिटर्न निकाल के दी है वो ऐसे ही अगर लोअर सर्किट लगता रहा तो इसमें भी कमी देखने को मिल सकती है। अब हम अगर बात करें कि दो फरवरी को जो कारोबार हुआ है उसमें कितना क्वांटिटी ट्रेड हुई है और कितना डिलीवरी उठाया गया। यहाँ पे आप देख रहे हैं जो दो फरवरी को ये कारोबार हुआ है उसमें टोटल चौवालीस लाख शेयरों की टोटल ट्रेडिंग हुई है और पूरा का पूरा डिलीवरी के रूप में उठता हुआ दिखाई दे रहा है। और जबकि आपके आप देखे हैं कि इसमें जो है पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगा है और ये एक बहुत ही घटिया परफॉर्मेंस दिखाई है क्यू थ्री के रिजल्ट में, उसके बावजूद भी इसमें सौ परसेंट की डिलीवरी उठाया जाना, चौवालीस लाख शेयरों की डिलीवरी उठाया जाना, जो ये दिखा रहा है कि इस घटिया परफॉर्मेंस का जो इन्वेस्टर है उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है और अभी भी इसमें भर भर के वो माल उठाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर हैं उनसे बस एक ही चीज़ कहना चाहेंगे कि आप जो है इस कंपनी के बारे में फुल एनालिसिस करिए, इस कंपनी के बारे में पूरा डिटेल जानिए, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट करिए। और जब भी इन्वेस्टमेंट करिए अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करिए ताकि आपका पैसा और निवेश दोनों सुरक्षित रहे और साथ में आपका भविष्य भी, क्योंकि ये जो वीडियो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया जा रहा है, आपको जानकारी देने के लिए बनाया जा रहा है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।